भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। सबसे पहला प्रश्न आपका यहाँ शादी को लेकर के है कि आपकी मैरिज कब तक होगी। तो यहाँ लाइफ लाइन के पैरेलल आप देख सकते हैं कि आपकी स्ट्रॉन्ग वे में लाइन क्रिएट होना शुरू हो गई है। लाइफ लाइन से जब इस तरह की लाइन बहुत समीप से निकलती है तो हमें लाइफ में नए पार्टनर या एज अ पार्टनर बहुत मेजर सपोर्ट मिलने के चांसेस क्रिएट हो जाते हैं। सपोर्ट ऐसा रहता है जिससे लाइफ पूरी बैलेंस हो जाए और अच्छी बेस्ट हो जाए, लाइफ लाइन की एनर्जी बढ़ जाए, जैसे आपकी हेल्थ अच्छी हो जाना, खुशियाँ बढ़ जाना, जीवन में असामान्य रूप से तरक्कियाँ देखने को मिलना। तो यह यहाँ पर पार्टनर से मिलने वाले support and success after marriage को 100% रिप्रेजेंट करती है। यहाँ पर ये जो लाइन निकली हुई है ये करेक्ट आपकी 31 एंड 32 के मिड में निकली हुई है। तो within one and half year में आपकी मैरिज डेफिनेटली हो जाएगी और नेक्स्ट ईयर में मैरिज होने के चांसेस पूरे हैं। हेल्थ आपका अच्छा नहीं रहता है तो उसके पीछे कारण ये है कि अभी मार्स की लाइन यहाँ पर आकर के कट कर रही है और मार्स की लाइन आकर के माइंड लाइन को भी टच कर रही है। तो इस कंडीशन में मेंटल और फिजिकल वे में कहीं ना कहीं स्ट्रेस और प्रेशर को हैंडल करना पड़ता है। मेंटली आपको आपके करियर को लेकर के मेजरली करना होगा, जिसमें करियर में सेटिस्फेक्शन मिलना थोड़ा मुश्किल रहेगा। नए नए तरह के कामों के प्रति रुझान ध्यान ज़्यादा रहेगा अथवा मेंटल पीस एंड हैप्पीनेस में थोड़ी कमी रहेगी। और वहीं लाइफ लाइन के ऊपर अभी जो अफेक्शंस हैं ये सब खत्म हो जाएंगे जैसे ही ये सपोर्टिव लाइन एक्टिव हो रही है वैसे ही। इसके बाद आप देख सकते हैं कि लाइफ लाइन में सिर्फ एक मेजर जो है कट है, लेकिन उसमें भी सपोर्टिव लाइन प्रोमिनेंटली एक्टिव है, तो इन फ्यूचर भी आपको ऐसे मेजर हेल्थ इश्यूज नहीं आएगा। मार्शियन रेमेडी आपको सजेस्ट यहाँ कर दिया जाएगा। जब भी मंगल से हृदय रेखा का कनेक्शन होता है तो मांगलिक योग का बहुत मेजर यह निर्माण करता है, इसीलिए कुंडली मिलान कर मैरिज करना चाहिए। और अप्रोक्स थर्टी के बाद में मांगलिक योग का भी नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता अथवा बहुत कम हो जाता है। तब भी इसका सजेशन एडवाइस आपको दिया जाएगा ताकि मांगलिक कार्य आपके जीवन में जल्द हो सके। सरकारी नौकरी की हम बात करें तो आपके सूर्य पर जो रेखा मौजूद है वो बिल्कुल ठीक है और मस्तिष्क रेखा की लंबाई भी मजबूत है, जिसके कारण यह गवर्नमेंट जॉब की योगों को सुनिश्चित करता है और आपको जीवन में जो बहुत अच्छी सफलता देखने को मिलेगी वो समय रहेगा जीवन में चौंतीस से लेकर छत्तीस के बीच में। इसी पीरियड में और इसी पीरियड के लमसम में आपकी जो लक लाइन है उसमें एक लक लाइन आकर के और जुड़ रही है और वो स्ट्रांगली आगे की तरफ बढ़ रही है। तो इसीलिए हाईली चांसेस हैं आपके कि थर्टी फाइव तक में आपके गवर्नमेंट जॉब डेफिनेटली हो जाए। अभी तक इसलिए नहीं भी हो पाया क्योंकि जो एनर्जी थी लाइफ लाइन की या माइंड लाइन की, माइंड लाइन आपकी बुद्धि विवेक ज्ञान को दर्शाता है, लाइफ लाइन आपकी हेल्थ एनर्जीज और ओवरऑल लाइफ एनर्जी को दर्शाता है, वो अभी तक बैलेंस नहीं थी। लेकिन अब ये बिल्कुल ठीक होने जा रही है, बैलेंस हो रही है और आप देख सकते हैं करेक्ट थर्टी फोर एंड फाइव के बाद में माइंड लाइन बिल्कुल सिंपल और स्ट्रेट हो गई है, जो दर्शाती है कि मेंटल पीस, स्ट्रेस, वरीज ऐसा कुछ भी आपके लाइफ में मेजरली इसके बाद नहीं रहेगा। तो अभी थोड़ा और आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है, कंटिन्यू वे में एफर्ट्स डालने की ज़रूरत है। देन आफ्टर आपका गवर्नमेंट जॉब निश्चित रूप से हो जाएगा, क्योंकि सन माउंट भी डेवलप्ड अच्छा है, लाइन भी स्ट्रांग है। तो ये सरकारी नौकरी या फिर ऐसी नौकरी जिसमें प्रॉपर सिक्योरिटी मिले देखने को मिलता है। चौथा प्रश्न है कि आगे की लाइफ कैसी रहेगी, तो आते हैं ओवरऑल पाम के एनालिसिस पे। तो फिंगर की लेंथ जब भी पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट होती है तो ये फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को, इमीडिएट वर्क करने के टेंडेंसी को, क्विकली एक्शन लेना, रिस्पॉन्ड करना, हमेशा एक्शन लेने के बाद ही थिंकिंग करना, बहुत चुस्ती स्फूर्ति में काम करना, थोड़ी जल्दबाजी में देखने को मिलना और सब्र की कमी, ये सब कुछ यहाँ देखने को मिलता है। और ऑटोमेटिकली जब फिंगर के बीच में इस तरीके के गैप मेंटेन हो तो ये ओपन माइंडेड टाइप का पर्सनैलिटी, इंडिपेंडेंट नेचर और अधिक खर्चीला स्वभाव दे देता है। आप जैसे ज़्यादा दब के रह नहीं पाते और बहुत स्वतंत्र खुले विचारों वाले देखने को मिलते हैं। लिटिल फिंगर की लेंथ बहुत ज़्यादा ही शॉर्ट है तो यह कम्युनिकेशन एरर देता है। जैसे बचपन से ही स्टेज फियर देखने को मिलता है, स्ट्रेंजर अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट होना या मन के अंदर बात को दबाना। जब बुध पर्वत भी दब जाए तो समय पर अपनी बात को नहीं कहने की शिकायत होती है। जैसे कि आप कोई बात कहना चाह रहे हैं किन्हीं को, लेकिन कह नहीं पाएंगे, जब समय बीत जाएगा तब ध्यान आएगा ये बात कह देना था, वैसे ही किसी तरह का एक्शन ले लेना था या वैसा डिसीज़न लेना था या फिर चेंजेस कर लेना था। हमेशा पास्ट की गलतियों को लेकर के ज़्यादा सोचते हुए देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर यह चीज़ सिर्फ कम्युनिकेशन में नहीं, मैनेजमेंट में भी प्रॉब्लम देती है। अगर आप मल्टीपल टास्क करेंगे आपके कोई काम पूरा नहीं होगा। मनी मैनेजमेंट को ये वीक भी करता है। ये सब हो इसलिए रहा है क्योंकि प्रॉपर नॉलेज, इन्फॉर्मेशंस या लॉन्ग टर्म बेसिस प्लानिंग्स नहीं है आपके लाइफ में। जैसे ही आप थोड़ा अपने अंदर पेशेंस को लेकर के आएंगे, डिटेल में हर बात के जाएंगे, एक्शन डिसीजंस या कहीं खर्च करने से पहले अच्छे से सोच विचार लेंगे, तो आप पाएंगे कि आपके लाइफ में आप डिसीजंस बहुत अच्छे से लेने लग रहे हैं, कॉन्फिडेंस बढ़ने लग रहा है, समझदारी और लाभ, ये दोनों चीज़ें भी आ रही हैं। तो इसके ऊपर आपको काम करना चाहिए और आपको अपने कम्युनिकेशन को ठीक करने के लिए सबसे पहले तो अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाना चाहिए। किसी भी विषय के कारण आपकी कॉन्फिडेंस डाउन इस कंडीशन में देखने को मिल रही है। अधिकतर मामलों में जब बुध फिंगर या पर्वत दबा हुआ होता है तो अपने फेशियल फीचर को, बॉडी फीचर को या फिर टॉकिंग सेंस को, नॉलेज को लेकर के या फैमिली बैकग्राउंड को लेकर के, इन सब चीज़ों के कारण कॉन्फिडेंस की थोड़ी कमी आती है। इन सब चीज़ों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इनफैक्ट कम्युनिकेशन ही अगर अच्छा हो तो इन सारी चीज़ों पे भारी पड़ जाता है। तो आपको सटीकता से उसी समय पर अपनी बात को कहने की आदत डालनी चाहिए। इससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा और बहुत सारे काम आपके बहुत अच्छे से बनते हुए देखने को मिलेंगे। फर्स्ट फिंगर की लेंथ जब भी स्ट्रॉन्ग पाई गई है, सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। आप वो इंसान हैं जो जिनकी नाक बहुत तीखी होती है। इसका तात्पर्य यह है कि नाक पे अगर बात आ गई, यानी कोई बात अगर दिल पे लग गई, अगर कहीं ईगो हर्ट हो गया, तो फिर तो आप अपने आप को प्रूफ करने के लिए किसी भी लेवल तक जा सकते हैं। यह बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर बनाता है, तो किसी तरह की जिम्मेदारी लेने से कभी भी पीछे नहीं हटते। मुंह से ना बहुत कम ही निकलता है, हमेशा हाँ निकलेगा। कोई बुला रहा है तो भी, कोई काम दे रहा है तो भी, जो आपके हक का भी काम नहीं है उसके लिए भी ना निकलने ही नहीं वाला है। यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात यह होती है कि यह कॉम्बिनेशन व्यक्ति को high post, high authority, high level A grade का जॉब देता है। वह सभी जॉब जिसमें आप ऑफिसर या बड़े लेवल पे काम कर सकें, कोई रैंक मिल सके, क्योंकि वहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इसीलिए आपको करियर वाइज तो ग्रोथ बहुत अच्छा है और आपको ग्रोथ बर्थ प्लेस से दूर बहुत ज़्यादा है। दूसरों के सहयोग, प्रोत्साहन, साथ के कारण आप बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने वाले हैं। दूसरों को लेकर के भी चलेंगे तो as a leader, guider, adviser भी आप आगे चलकर काम करते हुए देखने को मिलेंगे। अभी असिस्टेंट प्रोफेसर है, प्रोफेसर डेफिनेटली आने वाले चार साल के अतिरिक्त आप बन जाएंगे, या उससे भी बड़ी पोस्ट या और बड़ी उपलब्धि आपको देखने को मिलेगी। फिंगर के ऊपर जब सीधी खड़ी रेखाएं इनफ अमाउंट में हो, यानी अच्छी खासी लेवल में हो, तो फ्रेंडली नेचर तो देता है, सकारात्मक सोच रवैया भी देता है। जितना ज़्यादा आप लोगों से घुले मिलें, इसीलिए मरकरी की इतनी इंपॉर्टेंट बात कही गई आपको, उतना ज़्यादा आपका जीवन अच्छा होता जाएगा, उतनी ज़्यादा खुशियाँ बढ़ेगी, उतनी ज़्यादा लोगों का सहयोग मिलेगा। क्योंकि जब चंद्र की भाग्य रेखा होती है तो लोगों को सहयोग तो देना ही है, लेकिन लोगों से बना के बहुत रखना है, क्योंकि वहाँ से भाग्य आ रहा है, वहाँ से किस्मत चमक रही है, वहाँ से सहयोग मिल रहा है। तो जितने अपने लोग कभी काम ना आए उतने तो अननोन आपको आते हुए देखने को मिलेंगे। इतना मेजर ये लक है। फिंगर के नोट्स जब डेवलप क्लियर कट होते हैं तो स्पष्टवादी किस्म का व्यक्तित्व देते हैं, ज़्यादा कंफ्यूजिंग नेचर नहीं होता है। वैसे भी सनलाइन आपकी सिंगल है तो ये overall decision taking skills develop बहुत अच्छा करती है। फेलेंजेस इंटरनल मार्क्स डेवलप अच्छा है, शुक्र माउंट भी डेवलप अच्छा है। हेल्थ इशू सिर्फ मंगल की नेगेटिव लाइंस के ही कारण है, अदरवाइज अगर ये इशू खत्म हो गया इसका उपाय करने के बाद, तो आपके लाइफ में फिर हेल्थ इशू देखने को ही नहीं मिलेगा। क्योंकि अगर हम लाइफ लाइन की एनर्जी को भी देखें तो येस, ये थोड़ी बहुत यहाँ ज़रूर बिखरी हुई है। इसके पहले एक छोटे से आइलैंड के फॉर्मेशन में अटकी हुई है, जिसके कारण आपको 24 से लेकर के अभी तक लगातार कुछ ना कुछ इश्यूज आ ही रहे हैं। लेकिन इसके बाद आपको डायरेक्टली ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन है जो लाइफ में प्रोग्रेस दिलाता है, घर बनवाता है नए नए तरह के इन्वेस्टमेंट, कंस्ट्रक्शन, सेविंग्स, वह सभी योग निर्मित करता है जिसमें वेल्थ क्रिएट हो सके। और ओवरऑल लाइफ की एनर्जी आप देखेंगे तो थोड़ा-थोड़ा बिखराव सभी में है, लेकिन एट द एंड जो आपकी heart line है उसकी स्थिति ठीक जा रही है। ये इसके अलावा जो मरकरी लाइन्स हैं वो भी डेवलप अभी हो रही है, जो हेल्थ को इम्प्रूव करती है। लक लाइन की कंडीशन फार बेटर हो रही है। शुक्र माउंट डेवलप अच्छा है, इसीलिए आपको मेजरली किसी तरह का इशू, हेल्थ इशू को लेकर के खासकर नहीं आएगा, क्योंकि सपोर्टिव लाइन भी एक्टिव अच्छी जा रही है। थंब का साइज़ यहाँ पर शॉर्ट है तो टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना और लड़ाई झगड़ा बहसबाजी जैसी चीज़ों से दूर रहना, ये यहाँ पर थंब का जॉइंट पॉइंट दर्शाता है जब मांसल कम हो। और इसके अलावा यहाँ पर आपके यव का साइन डेवलप हो सकता है और अगर ये साइन डेवलप हुआ तो लाइफ में मटेरियलिज्म बहुत ज़्यादा देखने को मिलने लगेगा। चंद्र माउंट बहुत पॉजिटिव है आपका, बहुत डेवलप है, आप क्रिएटिव इंसान भी अच्छे खासे दिखाई दे रहे हैं, आपके अंदर हर विषय को लेकर के क्यूरियोसिटी रहेगी, एडवेंचरस लवर भी रहेंगे, नई नई चीज़ें खोजबीन करना, नई नई चीज़ें सीखना, नए नए विचार आना, साहित्य में या कविता में, लेखन कार्य में, किसी भी विषय को लेकर के आपके अंदर कला इस तरीके का चंद्र पर्वत देगा। घूमने फिरने का शौक तो ये बहुत देते हैं, खान पान का भी शौक बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। लेकिन इस तरीके का चंद्र जब उभरा हुआ हो और भाग्य रेखा निकले तो जितना अच्छा हो सके सोचिए, अपने लिए या किसी और के लिए भी, वह जो सोच है वो पूरी जरूर होगी। इसलिए इस तरह की जब भाग्य रेखा या चंद्र हो तो मन चाह परिणाम व्यक्ति को अंततः मिलता है। शुक्र का क्षेत्र भी विकसित अच्छा है तो success after marriage, luxuries comfort का बढ़ना, royalty standard of living increase होना, ये सब कुछ होगा आपके लाइफ में मैरिज के जस्ट बाद से। सबसे कम एरिया ले रहे हैं आपके पाम में मरकरी एंड जुपिटर, ये दोनों पर्वत दबे हुए हैं। जुपिटर जब भी दबते हैं तो फैमिली के लिए बहुत करते हैं, लेकिन क्रेडिट रिवॉर्ड अवार्ड मिलना मुश्किल होता है। नॉलेज बहुत होता है लेकिन समय पर उसको शो करने में दिक्कत आती है। और मरकरी जब माउंट दबा हुआ हो तो समय पर अपनी बात कहने में दिक्कत आती है या जल्दी दूसरों की बातों में आ जाते हैं या दू-, दूसरों पर भरोसा कर लेते हैं। इसलिए स्कैम या फ्रॉड मनी को लेकर के ईजिली हो सकता है। जुपिटर माउंट से ही आपकी माइंड लाइन स्टार्ट हुई है। आप बहुत ज़्यादा एम्बिशियस दिखाई दे रहे हैं, बहुत महत्वाकांक्षी बनाता ही है, मतलब छोटी सोच तो देता ही नहीं है कभी भी, हमेशा बियॉन्ड द बाउंड्री, मतलब बाउंड्री के बाहर से ही सोचना शुरू करते हैं। इतनी बड़ी बड़ी सोच ये देता है, नॉलेज बहुत अच्छा देखने को मिलता है, आध्यात्मिक धार्मिकता या डिसिप्लिन रूल्स रेगुलेशन गाइडलाइंस में काम करने की आदत को भी ये बढ़ा देता है। ओवरऑल ये नॉलेजेबल पर्सनैलिटी बनाता है।
सैटर्न माउंट की कंडीशन पे आए तो सैटर्न माउंट की कंडीशन बिल्कुल ठीक जा रही है, मेहनत कर्म में कमी नहीं है, भाग्य रेखा भी शनि तक पहुँच रहे हैं, सारा ख्वाहिशें पूरी होगी, ओल्ड एज तक कंफर्टेबल वर्क कर पाएंगे, प्रॉपर रिटायरमेंट भी लेंगे अपने लाइफ से। आपके पास कभी भी पैसों की कमी या इन सारी चीज़ों की दिक्कतें नहीं आएगी क्योंकि ट्रायंगल का साइन बना हुआ है सैटर्न पे, तो ये सिक्योरिटी देता है पैसों को लेकर के और करियर को लेकर के भी कि अगर एक काम छूटेगा तो दूसरा तुरंत मिलने वाला है। तो ओवरऑल आपकी लक लाइन में सिर्फ जो डिस्टर्बेंस है, ये कुछ ये जो क्षेत्र थोड़ा सा फैले हुए हैं यहाँ पर ही है, क्योंकि यहाँ पर भाग्य का पूरा असर नहीं आता है, मेहनत ज़्यादा हो जाती है, फल कम मिलता है। तो ये समय आपके जीवन का यहाँ भी जज करें तो 26, 27 से लेकर के अप्रॉक्स 34 तक का है। लेकिन अच्छी बात यह है कि मरकरी लाइन इसमें से क्रॉस होके जा रही है करेक्ट 32 एंड 3 में, तो इस पीरियड से अर्निंग्स एवं लाइफ में स्टेबिलिटी, फाइनेंस और इकोनॉमिकल कंडीशन को लेकर के आ जाएगा, क्योंकि यहाँ मनी ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन तकरीबन सेटिस्फाइड होता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर एक भारी नुकसान आपको धन के विषय में हो सकता है। ये समय आपका 35 से 27 के बीच में रहेगा, तो इस पीरियड में किसी भी तरीके का नया काम, इन्वेस्टमेंट करने से बचना चाहिए। इसके बाद में शनि के क्षेत्र के ऊपर में बायफोर का साइन होना सोर्स ऑफ अर्निंग को इंक्रीज करता है। खर्चे जरूर अलग-अलग माध्यम से होते रहते हैं, लेकिन कभी भी पैसों की, सुख सुविधाओं की या भाग्य की तंगी कमी देखने को इस कंडीशन में नहीं मिलती। सूर्य का क्षेत्र आपका विकसित ठीक जा रहा है, एक बाहरी मंगल से भी हल्का सा कनेक्टेड लाइन आ रहा है, ये थोड़ा जीवन को संघर्ष में बनाता है, लेकिन इसे पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं कि इस जन्म में आप सबके कर्ज चुका देंगे, जिनसे जो लेना है वो मिल जाएगा, जिनको जो देना है वो दे देंगे। इसीलिए यह कॉम्बिनेशन अच्छा ही माना गया है कि ये रेखा लाइफ में व्यक्ति को इतना बिजी करती है कि बाकी सभी मसलों पे ध्यान जाता ही नहीं है। और आप देखिए कि जब भी आप अपने काम में एंगेज हो जाएंगे तो इस रेखा के बदौलत आपका इतना फोकस या डेडिकेशन बढ़ जाएगा कि आपको खाने पीने का भी ध्यान नहीं रहेगा समय पे। तो ये रेखा बहुत सारे अननेसेसरीली इशू, स्ट्रेस, वरीज को ख़त्म करती है सिर्फ बिजी रखने के कारण। और जो सूर्य की रेखा है वो बिल्कुल बुध की तरफ झुक गई है, तो आपके जितने भी कम्युनिकेशंस रहेंगे, कॉन्टैक्ट्स रहेंगे या रिलेशंस रहेंगे, उन सबसे आपको एट the end ना, नाम, पहचान, सम्मान और लाभ, ये सब कुछ चीज़ें मिलेगा। हल्का सा बायफोर का साइन है तो थोड़ा कन्फ्यूज़न रहेगा करियर को लेकर के, लेकिन आप अगर गवर्नमेंट जॉब पाना चाह रहे हैं, फुली डेडिकेटेड रहें, उसके लिए बिल्कुल पीछे ना हटें, with in couple of years आपको इसका शुभ परिणाम आ जाएगा। मरकरी माउंट जब भी दबा हुआ होता है, लेकिन अगर एक रेखा है यहाँ पर, तो जो भी इंफॉर्मेशन या नॉलेज गेन करते हैं, भले ही उसको समय पर आप शो ना कर सके वर्बली या दिखा ना सके दूसरों को, लेकिन वो कहीं ना कहीं काम आती ही है। तो ये रेखा इस बात को दर्शा रही है कि यस, आप जितना ज़्यादा लोगों से मिलेंगे, कम्युनिकेट करेंगे, अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ा लेंगे या और फ्रीली टास्क करेंगे। और फ्रीली टास्क का मतलब समझिएगा बारीकी से, कि मरकरी हमारी बुद्धि का कारक है, वाणी का कारक है, स्किन का भी कारक है, जितने भी कॉन्टैक्ट रिलेशन है उन सब का भी कारक है। फ्रीली करने का मतलब ये है कि जब आप कम्युनिकेट करें तो पहले से सोचना कुछ नहीं है, जो मन में आ रहा है वो बोलना शुरू करिए। कोई भी निर्णय लेने जा रहे हैं तो उसमें इस बात का ध्यान रखना है कि दूरदर्शिता के बिहाफ पे डिसीजन लीजिए कि इस, इससे शॉर्ट टर्म गेन्स हो रहा है कि लॉन्ग टर्म गेन्स हो रहा है। तो ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म गेन्स या बेनिफिट के बिहाफ पे डिसीजन लीजिए। सबकी बातें सुनिए, लेकिन बातों में तुरंत आना या भरोसा तुरंत करना या पैसों का लेन देन करना, इसको लेकर के थोड़ा सा बच के रहिए। तो ये सीधी रेखा आपको इन्हीं सारी चीज़ों में लाभ दे देगी। मतलब पर्वत दबा हुआ है लेकिन ये रेखा तब भी आपको लाभ निश्चित रूप से देगी। आपकी यूनियन लाइन एकदम स्ट्रेट है, बहुत स्ट्रॉन्ग जा रही है, बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड पार्टनर मिलने वाले हैं, समर्पण एक दूसरे के प्रति एक समान का रहने वाला है, इसीलिए लव केयर अटैचमेंट ये सब कुछ बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। और आपका जो सिंपैथी है वो बहुत ज़्यादा इस रेखा के कारण रहेगा पार्टनर को लेकर के। heart line जब भी सैटर्न पर आकर के रुकती है तो ये सीक्रेटिव पर्सनैलिटी देती है, बहुत सारी बातों को अंदर दबा लेते हैं, शो नहीं होने देते। और मंगल की तरफ जाने के कारण थोड़ा एग्रेशन डेफिनेटली खराब देखने को मिलता है। और इसके बाद में एक सपोर्टिव अपर लाइन भी जा रही है जुपिटर पे, तो ये emotional sympathetic loving caring nature भी देता है। मोर ओवर ये मूड स्विंग का इशू क्रिएट करवाता है। इमोशनल बेस्ड डिसीजन लेने से बचना चाहिए और आवेश में आकर के एग्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन जो आपको इमीडिएटली आता है उसमें काम करने से बचना चाहिए। माइंड लाइन आपके पाम में लॉन्ग है, आपकी मेमोरी बहुत ही शार्प देने वाला है। हर छोटी से छोटी पुरानी से पुरानी बातें याद रहेगी, कोई भी चीज़ जल्दी सीख समझ पाने में सक्षम रहेंगे। मेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है ये माइंड लाइन, क्योंकि इसका डायरेक्ट कनेक्शन आउटर मार्स से होता है और उसके कारण लाइफ में कितना ही प्रेशराइज डिस्टर्बिंग सिचुएशन पीपल क्यों ना आ जाए, आप और इत्मीनान से और शांति से काम करते हुए उस समय पर देखने को मिलेंगे। यानी जब आपके ऊपर प्रेशर आएगा तब एक अलग ही व्यक्तित्व तो आपका निखर के आ जाएगा इस माइंड लाइन के कारण, क्योंकि माइंड लाइन हमेशा प्रिपेयर रहती है कि प्रेशर डिस्टर्बिंग सिचुएशन में क्या करना है, कैसे करना है, और तीव्र गति से मस्तिष्क काम करेगा। तो इसीलिए हमेशा इस माइंड लाइन को अच्छा माना गया है। ये माइंड लाइन हमेशा जीवन में सफल होते हुए देखने को मिली है, क्योंकि हारना आता है नहीं, जितना भी विकट परिस्थिति हो अपनी बुद्धिमत्ता से बाहर निकल जाते हैं। इसीलिए अपने ऊपर विश्वास करें, अपने ऊपर गर्व करें। चीज़ें देरी से ज़रूर मिल सकती हैं, लेकिन आपको मिलेगी सब कुछ, क्योंकि मस्तिष्क रेखा और भाग्य रेखा की स्थिति अंततः प्रबल है। चीज़ें वापस जा करके भी आपके पास आएगी, इस तरह की आपकी मस्तिष्क रेखा और भाग्य रेखा है। अब इस मस्तिष्क रेखा के ऊपर में एक रेखा ये देख रहे हैं, ये रेखा अच्छी नहीं होती। ये रेखा एग्रेशन के कारण किसी तरीके का कोर्ट केस या भयंकर नुकसान दे सकती है। आपको लड़ाई झगड़ा जैसी चीज़ों में नहीं जाना चाहिए बिल्कुल भी। अच्छी बात है वो हमको थंब पे दिख ही गया है कि आप कहीं ना कहीं मेंटेन रखते हैं, लेकिन आपका जो एग्रेशन है वो एकदम से फूटने वालों में से रहेगा। क्षण भर का जिसे एग्रेशन कहते हैं वो देखने को यहाँ मिल रहा है, तो उसको कहीं ना कहीं आपको नियंत्रित रखना है। प्रॉपर्टी का केस हुआ या मैटर हुआ, फैमिली के मैटर्स हुए जिसमें मेल मेंबर इंगेज्ड हैं, उन सब चीज़ों में आपको इंगेज नहीं होना है, वहाँ नुकसान देखने को मिलेगा। इसके बाद में आपकी माइंड लाइन से बहुत माइन्यूट लेवल पे कुछ लाइंस निकल रही हैं। ये लाइंस अच्छी मानी गई है, ये मेंटल यहाँ कैपेबिलिटीज़, पीसफुलनेस एंड हैप्पीनेस, इन सभी चीज़ों को बढ़ाता है। आपका 34 के बाद से लाइफ बहुत बेटर है, क्योंकि कंटिन्यूस प्रोग्रेस लाइन माइंड से निकल रहा है, तो जो जो डिसीजन प्लानिंग्स आप करेंगे उन सब में सफलता ही मिलेगा। इसके बाद अगर यहाँ पर यह तिल है आउटर मार्स के ऊपर, तो हाई ब्लड प्रेशर की आपको शिकायत देखने को मिल सकती है। लाइफ लाइन का flow middle of the palm गया हुआ है, तो फैमिली और करियर दोनों को एक समान समय देंगे। फिश सिंबल का साइन हाफ डेवलप्ड है, इमीडिएट या अचानक से किसी तरीके का लाभ मिलना। अगर ये साइन जल्दी बन गया पूरा तो मोक्ष मुक्ति के साथ में अनएक्सपेक्टेड गेन्स या सक्सेस आपकी लाइफ में देखने को मिलेगा। सपोर्टिव लाइन आपके पाम में एक से अधिक मौजूद है और बार-बार अलग भी हो रही है, तो अलग-अलग लोगों से सहयोग मिलेगा, लेकिन आपकी मैरिड लाइफ बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल बेनिफिशियल रहेगी, क्योंकि यहाँ जो स्ट्रेस लाइन है वो बहुत कम है, तो एक दूसरे के प्रति विश्वास बहुत बड़े स्तर का आप, आप और आपके पार्टनर के अतिरिक्त रहेगा। तो peace and happiness and satisfaction, ये सब कुछ चीज़ें शुक्र के द्वारा आपकी मैरिड लाइफ में प्रॉपरली शो हो रही है। अब यहाँ लाइफ और माइंड लाइन पे वापस आए हम, तो देखिए जब भी इस तरीके का आइलैंड का साइन बनता है तो हेल्थ एंड फैमिली इश्यूज से गुजरना पड़ता है। एनर्जीज हमारे अंदर जितनी भी होती है वो डिस्टर्ब होती है, और ये समय आपका ट्वेंटी थ्री फोर से लेकर के अप्रॉक्स ट्वेंटी एट नाइन तक का है। उसके पहले की लाइफ लाइन बिल्कुल नॉर्मल है। एक रेखा आकर के जो मंगल से जुड़ी है ये बहुत उतावलापन, बेचैनी भी दे देती है, हड़बड़ी जिसे हम कहते हैं, वो रहेगा थर्टी थ्री थर्टी फोर तक एटलीस्ट। इसके बीच बीच में छोटे छोटे आप एक तरीके से बिखराव देखेंगे माइंड लाइन में। ये सब मेंटली स्ट्रेस देता है, करियर को लेकर के इनसिक्योरिटी की भावना आती है और बार बार ध्यान भटकता है अथवा भ्रमित बहुत जल्दी होते हैं, तो वो सब कुछ दिखाई दे रहा है। बट इन सब के बावजूद भी यहाँ से बहुत छोटे छोटे स्तर पे प्रोग्रेस लाइन निकली। इसका सीधा तात्पर्य है कि विफलता ने आपको सफलता दिया है, विपरीत परिस्थिति ने आपको राजयोग दिया है। ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि माइंड लाइन लॉन्ग है, आउटर मार्स से कनेक्टेड है, जो बार बार इस बात को दर्शाती है कि ऐसा व्यक्ति नकारात्मक परिस्थिति में और मजबूती से काम करते हुए या अपने जीवन को सुधारते हुए देखने को मिलेंगे। इसीलिए आगे चल कर के आपकी लाइफ फार बेटर या बहुत स्मूथ रनिंग में दिखाई दे रही है।
इसके बाद में चंद्र की स्थिति पे वापस आए तो चंद्र की भाग्य रेखा जब भी मौजूद होती है, mother luck, mother support, outer world से लक या फिर अपने क्रिएटिविटी आर्ट से बहुत ज़्यादा सक्सेस, ये सब कुछ देखने को मिलता है। और चांदी का चेन या ब्रेसलेट या यहाँ पर्ल्स का भी जो ब्रेसलेट है वो अमेज़ोन पे आपको मिल जाएगा, वो भी आप अब जो है पहन सकते हैं। और वो पहनने के, ये पहनना आपको सोमवार के दिन ही है। और ये पहनने के बाद में आपका हर काम स्मूथली रन होता हुआ दिखेगा, हेल्थ में भी सुधार दिखेगा और मनचाहा परिणाम भी सरलता से आएगा, क्योंकि यह जो पर्ल्स का जो ब्रेसलेट आता है या चांदी का चेन ब्रेसलेट छल्ला है, ये शुक्र चंद्र दोनों को रिप्रेजेंट करते तो सबसे पहले प्लेजर फुलफिल होगा, मैरिड लाइफ इश्यूज खत्म होगा और डिज़ायर एम्बिशंस फिर धीरे धीरे कंप्लीट होना शुरू हो जाएंगे आपके। और लेफ्ट पाम में सिर्फ एक ये राहु की रेखा स्ट्रांगली शो हो रही है थर्टी फोर से लेकर थर्टी सेवन के मिड में। इस पीरियड में अपने हेल्थ को लेकर के थोड़ा ध्यान रखिए, ये समय आपके जीवन में थोड़ा डिस्टर्बिंग हो सकता है। मंगल का उपाय शेयर किया जाएगा ताकि ये प्रॉब्लम भी फेस ना करनी पड़े। बाकी आगे का जीवन बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है। यह थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के विषय में। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।